हाँ जी दोस्तों, तो कैसे हैं आप लोग? दोस्तों भाई, जो बातें मैं आज आपसे बताने वाला हूं उसे बिल्कुल ध्यान से सुनिएगा अगर आप एक Electrical Engineering के स्टूडेंट हैं तो, क्योंकि इस वीडियो में हम आपसे बात करेंगे कि आपके फर्स्ट सेमेस्टर एग्जामिनेशन में Electrical Engineering में external एंड internal marks कितना मिलता है, सेशनल कितना मिलता है, उसके बाद से जो आपका पेपर होता है वो कितने नंबर का होता है, कितना मिनिमम पासिंग मार्क्स होता है, इसके बारे में कंप्लीट डिटेल्स मैं इस वीडियो में बताने वाला हूँ। इससे पहले अगर आप सिविल इंजीनियरिंग के स्टूडेंट हैं या फिर मैकेनिकल इंजीनियरिंग के स्टूडेंट हैं तो आपके लिए वीडियोस बन चुकी हैं इसके ऊपर, तो आप चैनल पर जाके चेक कर सकते हैं, ठीक है। एंड अगर आप दोस्तों इंजीनियरिंग के स्टूडेंट हैं एंड एंड अपने अंदर क्वालिटी डेवलप करना चाहते हैं तो हमारे मोटिवेशन चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए जाके, जिसका नाम है मोटिवेशन वाले भैया। आप सर्च करेंगे तो नंबर वन चैनल जो आएगा वो हमारा है। आप उस पर जाके अपने क्वालिटीज़ को इम्प्रूव कर सकते हैं, यानी कि फ्री में आपको मोटिवेशनल वीडियोस वहाँ प्रोवाइड कराई जाएंगी, जिससे आपके सोच पे असर पड़ेगा और आप अच्छे अच्छी थिंकिंग सोच सकते हैं, यानी कि अच्छे अच्छे थॉट्स आपके दिमाग में आने लगेंगे। सो अगर आप अपने आप को इम्प्रूव करना चाहते हैं, अपनी क्वालिटीज़ को इम्प्रूव करना चाहते हैं, तो मोटिवेशन चैनल को हमारे ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। इससे पहले दोस्त हम इस वीडियो को स्टार्ट करें, आप देख रहे हैं हमारा चैनल Pandey ji Technical, मैं हूं आपका दोस्त रोशन पांडे। तो चलिए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। भाई देखिए, Electrical Engineering वाले स्टूडेंट्स ज़रा ध्यान दें। यहाँ पे देखिए दोस्त, यहाँ पे आपको कुछ पहले external की बातें करते हैं। तो सबसे पहले आपको पढ़ना है communication skill, applied mathematics, applied physics, applied chemistry, engineering drawing, ठीक है। ये इतने सब्जेक्ट आपको Electrical Engineering में पढ़ना है, ठीक है, अगर आप एक फर्स्ट सेमेस्टर के स्टूडेंट हैं तो। तो अगर बात करें कम्युनिकेशन स्किल की, तो कम्युनिकेशन स्किल का पेपर जैसे कि आप यहाँ पे देख पा रहे होंगे पचास नंबर का होगा, जिसमें आपको कम से कम सत्रह नंबर लाने हैं। फिर बात करते हैं अप्लाइड मैथमेटिक्स की, जिसका भी पेपर आपका पचास नंबर का होगा और इसमें भी आपको कम से कम सत्रह नंबर लाने हैं, तब आप इस सब्जेक्ट में पास कहे जाएंगे, ठीक है, अन्यथा आप इस सब्जेक्ट में फेल कहे जाएंगे, ठीक है। बढ़ते हैं दोस्तों नेक्स्ट आपके सब्जेक्ट की तरफ। ये है आपका अप्लाइड फिजिक्स, जिसका पेपर भी आपको पचासी नंबर का होगा और मिनिमम मार्क्स आपको सत्रह नंबर होगा, यानी कि कम कम जो है वो न्यूनतम अंक जो है वो सत्रह नंबर आपको लाना है इस सब्जेक्ट में, तभी आप इस सब्जेक्ट में पास कहे जाएंगे। नेक्स्ट है दोस्तों अप्लाइड केमिस्ट्री, ये भी आपका पचास नंबर का होगा पेपर आपका एक्सटर्नली, और इसमें भी आपको पास होने के लिए सत्रह नंबर लाने होंगे। और उसके बाद से नेक्स्ट है आपका इंजीनियरिंग ड्राइंग, जो कि आपका साठ नंबर का पेपर होगा और इसमें पास होने के लिए आपको बीस नंबर लाने होंगे, ठीक है। तो ये तो चीज़ें हुई आपकी external, यानी कि जो आपको पेपर देना है उसके बारे में। उसके बाद से प्रैक्टिकल के बारे में बात करते हैं थोड़ा सा। तो प्रैक्टिकल के बारे में यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे कि कम्युनिकेशन स्किल का प्रैक्टिकल जिसमें आपको वाइवा लिया जाएगा वो आपका 20 नंबर का होगा, जिसमें न्यूनतम आपको 8 नंबर मिल सकते हैं। इससे कम मिलेगा तो आप प्रैक्टिकल में फेल कहे जाएंगे। फिर अप्लाइड फिजिक्स के प्रैक्टिकल के लिए आपको 20 नंबर मिलेगा, जिस जो वाइवा के थ्रू ही दिया जाता है। अगर आप ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चन का आंसर देते हैं तो ये 20 नंबर में से कई को 18 मिल जाता है, कई को 19 मिल जाता है, ठीक है, तो ऐसे करके मिलता है, लेकिन इसमें भी न्यूनतम अंक जो है वो 8 नंबर है, ठीक है। अप्लाइड केमिस्ट्री जो है उसमें आपको 20 नंबर का प्रैक्टिकल होगा, जिसमें आपको 8 नंबर न्यूनतम मिलने जो है वो डिफाइन किए गए हैं। न्यूनतम से कम अगर आपको मिलता है तो आप फेल कहे जाएंगे। फिर बात आती है बी I T यानी कि बेसिक इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी। इसमें कुछ, कुछ कंप्यूटर के ऊपर वाइवा होता है, यानी कि कंप्यूटर के कुछ प्रश्नों को पूछा जाता है एग्जामिनर जो आते हैं, और उसके बाद से आपको उसमें बताना है, जैसे इनपुट आउटपुट डिवाइस के नाम पूछ देगा और भी बहुत सारी चीज़ें पूछेगा। हम एग्जामिनेशन के टाइम सारी चीज़ें आपको डिटेल में बताएंगे, ठीक है। और इसका जो है वो आपको मिनिमम मार्क्स 24 है, यानी कि 24 नंबर अगर आपको मिलता है तो आप जो है वो बच सकते हैं बीआईटी के प्रैक्टिकल में। अगर 24 नंबर से कम होता है तो आप इसमें फेल कहे जाएंगे, ठीक है। बात करते हैं सबसे इंपॉर्टेंट आपका जनरल वर्कशॉप प्रैक्टिस की, क्योंकि देखते हैं आपकी जनरल वर्कशॉप की क्लासेस कितनी चलती हैं, प्रैक्टिकल भी होता है, अगर आपके कॉलेज में होता है तो बहुत अच्छी बात है, नहीं होता है तो बहुत सारे जो है वो आपका इससे नुकसान है, क्योंकि इसमें आपको चीज़ें प्रैक्टिकल सीखने को मिलती हैं, ठीक है। तो यहाँ पे आपको 60 नंबर का प्रैक्टिकल होगा, जिसमें न्यूनतम 24 अंक आपको मिल सकता है, अधिकतम आपको 60 तक मिल सकता है, लेकिन जो है वो अंठावन उनसठ नंबर तक दे दिया जाता है। बात करते हैं दोस्तों नेक्स्ट बहुत इंपॉर्टेंट जो सेशनल होता है, जो कि कॉलेज के थ्रू आपको मिलता है, तो सेशनल आपका 230 नंबर का होगा, जैसा कि आप यहाँ पे देख पा रहे होंगे। सबसे इंपॉर्टेंट यही होता है, रिजल्ट बनाने में आपको ये मदद करता है सेशनल में जो 230 नंबर मिलता है। तो, तो सबको 230 नहीं मिलता है, जिसका जो है वो, अ, अटेंडेंस सही रहता है, उसके बाद से कॉलेज के प्रति डिसिप्लिन सही रहता है, तो इस सबको जोड़ के जो है वो आपको सेशनल मिलता है, ठीक है। तो आप जो है वो रेगुलर कॉलेज जाइए और उसके बाद से सेशनल अच्छा पा जाइएगा, ठीक है। उसके बाद से बढ़ते हैं नेक्स्ट की तरफ, जो है स्टूडेंट सेंटर्ड एक्टिविटीज़ यानी कि एस सी ए, इसमें आपको 30 नंबर मिलता है, जो कि 30 का 30 नंबर आपको दे दिया जाता है, ठीक है। तो ये चीज़ें आपकी हुई Electrical Engineering वाले स्टूडेंट्स के लिए। ध्यान से आप देख लीजिए कि आपको जो है वो कौन से, अ, external marks कितना मिलता है, इंटरनल कितना मिलता है। एक बार अगर मैं चीज़ों को एक्सप्लेन करना चाहूँ तो ये जो है, ये इतना जो है वो आपको external के रूप में मिलेगा नंबर, यानी कि इसका पेपर देना पड़ेगा। और उसके बाद से जैसे ही आप नीचे जाएंगे तो ये आपको कॉलेज के थ्रू मिलेगा। यहाँ से लेके यहाँ तक के जितने नंबर हैं वो आपको कॉलेज के थ्रू मिलेंगे, ठीक है। तो I hope मैं आपको सारी चीज़ें स्टेप बाय स्टेप करके समझा पाया हूँ। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो इस वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा। और एक बात ज़रूरी दोस्तों कि अगर आप एक इंजीनियरिंग के स्टूडेंट हैं या फिर किसी भी प्रोफेशन के स्टूडेंट हैं और अपने अंदर क्वालिटीज़ डेवलप करना चाहते हैं, जिस तरीके से मैं बोल रहा हूँ फ्लुएंटली तरीके से, उस तरीके से आप भी बोलना चाहते हैं या फिर अपना इंप्रेशन बढ़ाना चाहते हैं, तो आप हमारे मोटिवेशन वाले चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। वहाँ पे सौ से ज़्यादा इस चैनल के सदस्य बन चुके हैं, तो आप भी जाके जुड़िए, क्योंकि फ्री में हम वहाँ पे आपको अच्छी अच्छी बातें बताते हैं जिससे आपके अंदर जो है वो बहुत अच्छी अच्छी क्वालिटीज़ डेवलप हो सकती हैं, ठीक है। तो फ्री की चीज़ें मिलती हैं तो ज़रूर उसका लाभ उठाया जाता है। आप ज़रूर जाइए, जिसका नाम है मोटिवेशन वाले भैया, या फिर उस चैनल का लिंक हम इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे देते हैं आपको, तो एक बार ज़रूर विज़िट कीजिएगा। फ़िलहाल इस वीडियो को आप शेयर ज़रूर कीजिएगा अपने दोस्तों में जो भी Electrical Engineering के हैं। और कैसा लगा ये वीडियो दो लाइन लिख के हमें ज़रूर बताइएगा। इस वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।